उत्तर प्रदेश के फतेहपुर से जहां धर्म परिवर्तन का एक मामला सामने आया है। church में धर्मांतरण का ये खेल चल रहा था।
डाउट में है। जैसे हमारे christian समाज के ऊपर, हमारे पास्टर विश्वासियों सबके ऊपर ब्लेम लगाया जाता है, धर्म बदलते हैं, धर्म।
और मैं आपको बता रहा हूं, ये ये बात ये भूल जाएं कि ये पंजाब का विषय है। अगर ऐसा एक भी दो चार घटनाएं और हुई तो मैं इसको इंटरनेशनल लेवल पर भी उठाऊंगा, इंटरनेशनल लोगों में बात करूंगा,
जैसे शैतान ने ईसा मसीह से आके कहा कि तुम भगवान के बेटे हो, उन्होंने कहा हाँ। कहा तो इस पहाड़ से कूद के दिखाओ। तो उन्होंने कहा जाहिल, मैं अपने पिता की परीक्षा ही क्यों लूं?
तो हालेलुया, सबको जय मसीह की। कैसे आप सब? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरे भाई बहनों, आज हम एक विषय के बारे में बात करना चाह रहे हैं, वो है परमेश्वर के ऊपर जो लगाया जाए आरोप, जो चारों तरफ ये कहा जाता है कि परमेश्वर जीवित परमेश्वर नहीं है और वो खुद की रक्षा नहीं कर पाया। ये सब चीज़ें आज आप इस video के द्वारा देखेंगे और उसी का प्रमाण हम करेंगे। तो video को देखना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना और मोटिवेट करना, और कोई गलती हो तो क्षमा करना।
आज तक डिजिटल ब्रेकिंग में बड़ी खबर उत्तर प्रदेश के फतेहपुर से, जहां धर्म परिवर्तन का एक मामला सामने आया है। church में धर्मांतरण का ये खेल चल रहा था। गरीब हिंदू परिवारों को रुपए का लालच दिया गया। पुलिस ने पादरी समेत दो लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने पांच लोगों के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया है।
जब मुझे पता है कि ऊपर से कूद के आदमी मर जाता है तो मैं क्यों कूदूं? अब तुमने कल कह दिया मैं भगवान हूं, किसी ने तुमसे कहा आग में घुस के दिखाओ, काहे दिखाएं? नहीं घुसेंगे, तुम मानो या ना मानो। तो बहुत सारे जो जागृत लोग होते हैं वो अपनी सिद्धियों का प्रदर्शन नहीं करते। कुछ लोग कर देते हैं, बड़ा सम्मान मिलता है। तो अभी हम जैसे बता दें कि तुम्हारे मन में क्या चल रहा है तो तुम डर जाओ, तो यहां बैठो ही ना आगे।
गवर्नमेंट्स में बात करूंगा। ये बात ये भूल जाएं कि किसी भी चीज हमको दबा लेंगे, ये भूल जाओ, तुम दबा लोगे, भूल जाओ, निकाल दो खाते से अपने। इनके उनको उनको बोलो भूल जाओ। इनको इंटरनेशनल लेवल पे जब ये बातें होनी शुरू हुई तो किसी के पास उनके पास जवाब नहीं होगा जब वो जवाब मांगते हैं। तो मैं ये एक बात और बोलना चाहता हूं कि उनमें से भी बहुत से लोग हैं जो सियाने हैं, जो ये अपने अपने प्लेटफॉर्म पे बोल चुके हैं कि अगर आपको भी अपने लोगों को अपने धर्म में रखना है तो आप भी जाइए उनको प्रचार कीजिए, आप भी जाइए उनको अपने धर्म की शिक्षा दीजिए। आप उनको मार कूट के अलग नहीं कर सकते। भाई साहब ये christian कौम है, बारह को मारा कूटा चार सौ करोड़ हो गए, अब चार सौ करोड़ को मारोगे तो क्या बनेगा, तो देख लो तुम।
ये christian कौम माफ करने वाली कौम है, लेकिन डरने वाली कौम नहीं है। माफ करने वाले हैं हम, माफ कर देंगे जिसने मारा, लेकिन डरने वाले नहीं हैं। प्रीच सुनो, प्रीच करते रहे थे, करते हैं और करते रहेंगे। मिरेकल्स होते थे, हैं और करते रहेंगे, कुछ रुकेगा नहीं।
ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए रखी गई क्योंकि बहुत सारे लोगों के मैं क्वेश्चन को आंसर देना चाहता हूँ। बहुत सारे लोग बदलते हैं। देखो, मेरा नाम भी बजिंदर सिंह है, मैंने आज तक क्यों नहीं जो है उस नाम को चेंज कर लिया। मेरे कहने का मकसद ये है कि यहाँ कोई किसी का धर्म नहीं बदला जाता, सब अपनी आस्था के कारण आते हैं। जो हर एक धर्म के अंदर ये कानून है कि जिसकी आस्था होगी तो वो वहाँ जा सकता है। सब लोग यहाँ अपनी आस्था को लेकर आते हैं, क्योंकि yeshu masih ने bible के अंदर कहा, ये क्लियर यहाँ पर मत्ती की किताब में, बीमारों को चंगा करो, मरे हुओं को जिलाओ, कोढ़ियों को शुद्ध करो, दुष्ट आत्माओं को निकालो। इसका मतलब ये है कि वो कहता है कि चाहे कोई बीमार आए, चाहे कोई कुछ आए, तुम्हें उसके लिए प्रार्थना करना है। ये हमारा एक कर्तव्य है कि हम yeshu masih के वचन के अनुसार हम प्रार्थना करते हैं। लेकिन हर एक व्यक्ति ये बोलता है कि लाओ जी हम पेशेंट ले आते हैं, चंगा करके दिखाओ। हम तो इंसान हैं, हम भगवान थोड़ी हैं, हम परमेश्वर थोड़ी हैं, हम तो एक भक्त हैं उसके। हम जो हमें एक परमेश्वर ने जो हमें परमेश्वर ने जो है एक बख्शीश दी है, जैसे आपके हिंदू धर्म में बोला जाता है, किसी भी समाज में बोला जाता है बख्शीश, तो वो बख्शीश हमें मिली है कि परमेश्वर हमें।
तो हम एक वचन से ये बात करेंगे। सबसे पहले परमेश्वर के वचन को पढ़ेंगे, फिर इस video की व्याख्या करेंगे। तो वचन है मरकुस बारह उनतीस में, जो कि यीशु ने उनसे उत्तर दिया कि सब आज्ञाओं में से यह मुख्य है कि हे इज़राइल सुन, प्रभु हमारा परमेश्वर एक ही प्रभु है। हालेलुया। मेरे भाई बहनों, प्रभु हमारा परमेश्वर एक ही प्रभु है। सबसे बड़ी बात यह है कि जो आज ये बात कहते हैं कि हम church, मस्जिद, गुरुद्वारा, मंदिर, ये सबके ऊपर परमेश्वर एक ही है। आज ये सब चीज़ें, आज अगर हम हिंदू थे या christian थे या मसीह थे या हम अन्य जात के थे या कुछ भी जात के थे, हम जब तक ईश्वर को नहीं जानते तो हम दर बदर भटकते हैं। क्यों भटकते हैं? क्योंकि हम अपने अपने फ़ायदों के लिए, अपनी बीमारियों के लिए, अपने परिवार की सुरक्षा के लिए, अपने धन दौलत, अपनी ऐश्वर्य, अपने सम्मान के लिए हम ईश्वर की शरण में जाते हैं। सबसे पहला मुद्दा ये कि हम ईश्वर को क्यों अपने आप को सौंपते हैं। अगर आपको संतुष्ट है, हम सरकारी अस्पताल में इलाज कराते हैं और बहुत से प्राइवेट में कराते हैं और बहुत से बेचारे वेद के पास जाते हैं, पर बहुत से तो इलाज ही नहीं कराते, क्योंकि जिसके पास शिक्षा है हम उसी के पास जाते हैं। सर्वप्रथम बात यह है कि डॉक्टर के पास आज हमें ठीक करने की क्षमता है और वो प्रमाण है तो हम उसके पास जाते हैं, क्योंकि ये हम डॉक्टर नहीं कहता, ये मनुष्य कहता है कि वो डॉक्टर अच्छा है क्योंकि वो वहाँ जाता है और ठीक हो जाता है। सबसे बड़ी बात हमें समझना है कि जो आज वो कह रहे हैं कि परमेश्वर गुरुद्वारे, परमेश्वर मस्जिद, परमेश्वर मंदिर या church में उपलब्ध है, परमेश्वर कहीं नहीं है। परमेश्वर हमारी अंतरात्मा में है और सबसे बड़ी हमारी समझ में है, जो परमेश्वर की हमें दी हुई एक तालीम है, जो हमें ये बताता है कि हमें अपने जीवन को किस तरफ लेके जाना है। तो मतभेद की बात नहीं, ये शिक्षा की बात है। सबसे बड़ी बात जो वो व्याख्या कर रहे हैं कि yeshu masih जब खुद को नहीं बचा पाया तो ये दुनिया को क्या बचाएगा। yeshu masih परमेश्वर का पुत्र अगर खुद को नहीं बचा पाया तो हमें क्या बचा पाएगा, ये उनका कहना है। सरेआम वो पंजाब के एक आ, मौलवी हैं या फादरी हैं या जो भी हैं वहाँ के गुरु हैं, उनने बात रखी है। सबसे सोचने का विषय ये है कि ये बात रख के वो किसको सिद्ध कर रहे हैं, वो सिखों को सिद्ध कर रहे हैं कि ये सब चीज़ें जो वो church जा रहे हैं, जो वो प्रार्थना सभा में जा रहे हैं या वो कहीं भी जा रहे हैं, किसी भी मजहब में जा रहे हैं, घुटना टेक रहे हैं, माथा टेक रहे हैं, तो वो ये कह रहे हैं कि उनके सच्चे गुरु जो हैं वही ईश्वर है। और जो yeshu masih को आप मान रहे हो वो yeshu masih खुद की जान नहीं बचा पाया। मेरे भाई बहनों, मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, क्या आप आपकी जान के बारे में जानते हैं? क्या आप जानते हैं कि अगले पल में आपके साथ क्या होगा? ये सब कुछ yeshu masih को पता था। जब उस दुनिया में आया था उसे परमेश्वर ने ये समझ दे के भेजी थी कि मैं क्यों आया हूँ। वो हमारे लिए आया था, उसे हमें सिखाना था कि हमें जीवन कैसे जीना है। कोई हमारे इस गाल पे मारा तो इस गाल को हमें दे देना है ताकि हमारा परिवार में विरोध ना हो। हमें झूठ नहीं बोलना, क्योंकि हम झूठ बोलेंगे तो हमारा परिवार पीछे से बिगड़ जाएगा। अगर हम अपनी आंखों को शुद्ध नहीं रखेंगे तो हमारे घर में भी कोई झांकेगा। ये प्रभु yeshu masih हमें बताने के लिए आए थे, उन्हें हमारे बीच में आने की कोई ज़रूरत नहीं थी। परंतु जब परमेश्वर की इच्छा हुई, परमेश्वर ने देखा पाप बढ़ता गया, पाप बढ़ता गया, उन्होंने अपने इकलौते पुत्र को भेजा, क्योंकि ये किसी के बस की बात नहीं थी कि वो हमें शिक्षा दे पाए। आज उसकी तालीम में चलकर बड़े बड़े लोग विद्वान बन गए, साइंटिस्ट बन गए, नासा में पहुंच गए। आज मोबाइल, व्हाट्सअप, दुनियादारी आज चल रही है, बैंकिंग, हर एक चीज़ सिर्फ बुद्धि से चल रही है, क्योंकि सच्चाई ही बुद्धि है। आज बैंक में आप फ्रॉड नहीं कर सकते मेरे भाई बहनों, क्योंकि वो सच्ची शिक्षा है वो परमेश्वर की, और आप अपराधी कहला जाओगे। उसी प्रकार परमेश्वर हमें सच्ची शिक्षा देना है। ये सब झूठी बातें हैं। आज अगर मैं किसी की बुराई कर कर अपने पास किसी को बुलाऊंगा अगर मेरे में भी तो अच्छा ही होना चाहिए तो लोग मेरे पास टिक पाएंगे। सबसे मुख्य बात ये अंडरलाइन करने की है कि हम किसी की बुराई करते हैं तो क्या हम अच्छे हैं? हम अच्छे नहीं हैं, क्योंकि अगर हम अच्छे होते तो हमारी बड़ाई हमें नहीं करने की ज़रूरत पड़ती, हमें अपने मुंह से खुद के लिए नहीं व्याख्या करना पड़ती। तो परमेश्वर का वचन था जो बच्चे आदि में था, वो वचन पूरा करने yeshu masih आया था। और वो यहाँ स्टे करने नहीं आया था, वो रहने नहीं आया था, वो अपना काम पूरा करने आया था। हमें भी अपना काम पूरा करना है और जाना है। यही सच्चाई है। जाना है, जाना पड़ेगा, क्योंकि ये दुनिया नहीं है, दुनिया परमेश्वर की, परमेश्वर ने बनाई है, उसकी मर्जी चलती है, हमारी मर्जी नहीं चलती। yeshu masih ने सिखाया है कि आप परमेश्वर की मर्जी पे चलो। वो खुद परमेश्वर होके भी, परमेश्वर के ज्ञान को जान के भी, परमेश्वर की बुद्धि को समझ के भी उसने परमेश्वर की आज्ञा मानी और आप उसकी आज्ञा का उल्लंघन कर रहे हैं। तो मेरे भाई बहनों, यही शिक्षा है, यही परमेश्वर है और यही सच्चाई है। अगर आप जान सको तो जान लो, परमेश्वर yeshu masih जीवित है और जीवित ही रहेंगे, क्योंकि वो हमारे लिए पवित्र आत्मा है। सबको जय मसीह।